स्वागत है आपका Education Stage में। आज की वीडियो में हम लोग a plus B का होल स्क्वायर से सवालों को हल करना सिखाएंगे। जैसे आपको दे दिया जाए 105 का स्क्वायर पता कीजिए, या फिर कह दिया जाए 103 का स्क्वायर पता कीजिए, तो a plus B के होल स्क्वायर से हम इसको हल कर सकते हैं। देखिए, हम ये देखते हैं कि ये संख्या पूर्ण वर्ग में कितने में आ रही है, तो हम ये देख रहे हैं कि ये 100 के समीप आ रही है, तो हम इसको लिख सकते हैं 100 प्लस 5, इसका मतलब क्या हुआ, 105 हुआ। अब अगर हम इसको वर्ग कर दें तो ये सूत्र हो जाता है a plus B का होल स्क्वायर, है ना। तो इसके हिसाब से हम हल कर लेते हैं। A plus B का होल स्क्वायर का सूत्र पहले मैं आपको लिख दे रहा हूँ, इसकी सहायता से आपको सवाल को लगाना है। A plus B का होल स्क्वायर बराबर होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, ये सूत्र होता है, ठीक। इस सूत्र की सहायता से हम सवाल को हल करते हैं। तो दिया गया है 100 प्लस 5 का होल स्क्वायर, तो ए का काम क्या करेगा, 100, तो हम लिखेंगे यहाँ पर 100, इसका वर्ग कर देंगे, प्लस बी का काम क्या करेगा, 5, तो हम 5 का वर्ग कर देंगे, प्लस 2 गुणे ए का मतलब क्या होता है, यहाँ पर दिया गया है 100, तो यहाँ पर 100 लिख देंगे, गुणे बी का मतलब 5 दिया गया है तो यहाँ पर 5 दे देंगे, ठीक। अब हम अगर 100 का वर्ग निकालें तो वर्ग निकालने में देखिए, जब कोई संख्या जीरो वाली संख्या होती है तो हम उनके जीरो गिना करते हैं, तो एक दो, दो जीरो हैं और एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है, और दो जीरो का वर्ग हो जाएगा चार जीरो। बस यही हमारा इसका 100 का वर्ग हो गया। अब 5 का वर्ग हमको पता है, क्योंकि 1 से 10 तक का स-, सा-, मतलब सरल होता है ये वर्ग निकालना, 1 से 10 तक की संख्याओं का, ये आप लोग याद कर सकते हैं। अगर आप लोग इनको भी नहीं याद करेंगे तो आप फिर गणित में कुछ नहीं कर पाएंगे। तो आपको 1 से 10 तक का वर्ग या 20 तक का वर्ग ज्ञात कर मतलब याद होना चाहिए। तो 5 का वर्ग हो गया 25 प्लस, अब इसका हम गुणा कर लेते हैं, दो पंचे दस और दस का गुणा 100 के साथ करेंगे तो हो जाएगा 1000, है ना। बिल्कुल आसान तरीके से हमने इसको सॉल्व कर दिया। अब हमको आई जोड़ने की बारी, तो जोड़ने के लिए अगर आप डायरेक्ट ऐसे जोड़ लेते हैं तो अच्छी बात है, अगर आपको जोड़ना नहीं आता तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप 10,000 इधर लिखेंगे, 10,000, फिर उसके बाद 1000, तो 1000 इधर से आप लिखना है, 1 2 3 1, फिर उसके बाद 25, तो 25 इधर से आपको लिखना है, ठीक दाहिनी तरफ से। अब हम इनको जोड़ते हैं, 5 2 0 1 1, इसका मतलब ये उत्तर आया कितना, 110 25, 11,025 हमारा इसका उत्तर आ गया। इस प्रकार जो है हम आसानी से 105 के वर्ग को a plus B के होल स्क्वायर से हल कर सकते हैं। इसी प्रकार दे दिया गया जैसे 103, तो ये किसके समीप है, 103 100 के समीप है, तो हम लिखेंगे 100 प्लस 3, इसको भी उसी प्रकार बना लेंगे, है ना। तो इसको बनाने के लिए क्या करेंगे, हम इसको लिखेंगे ए, इसको लिखेंगे बी, तो ए का स्क्वायर मतलब सौ का स्क्वायर, तो सौ का स्क्वायर हम डायरेक्ट कर देते हैं एक हज़ार हो गया, प्लस बी का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर होता है नौ, प्लस टू ए बी, तो दो गुणे सौ गुणे तीन, है ना। अब हम फिर से एक बार लिख देंगे दस हज़ार प्लस नौ प्लस तीन दूनी छः, और छः में गुणा सौ का करेंगे तो छः सौ हो जाएगा। अगर हम इसको डायरेक्ट जोड़ के लिखें तो हो जाएगा नौ, और यहाँ पर आ जाएगा जीरो, यहाँ पर आ जाएगा छः, और यहाँ पर क्या आ जाएगा जीरो एक, ये आ जाएगा उत्तर दस हज़ार छः सौ नौ। इस प्रकार ए प्लस बी के होल स्क्वायर से हम इन सवालों को हल करते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो से अगर जानकारी मिली है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.